अगला कोशिन है यहाँ पर 26 इसमें पूछा गया है राजा भोज का सपना पुस्तक के लेकर कौन है तो जो राजा भोज का सपना पुस्तक के लेकर रहेंगे तो यह रहेंगे राजाशी प्रसाद सितारे हिंद सही भी कल्प यहाँ पर ए रहेगा अगला कोशन है 27 इसमें पूछा गया है इतिहास तीमीर नाशक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है तो इनके लेखक जो पुस्तक है इतिहास तीमीर नाशक इस पुस्तक के लेखक होंगे राजा सी प्रसाद सितारेहिंद सही बिकल्प D होगा अगला कोशन है 28 इसमें पुछा गया है मानव धर्मसार पुस्तक के रचईता का नाम बताईए तो ये हैं राजाशी प्रसाद सितारे हिंद तो इनकी तीन पुस्तक के हो गई है राजा भोश का सपना, इतिहास तीमी नाशक, मानव धर्मसार ये राजाशी प्रसाद सितारे हिंद की ही रचनाए है अगला कोशन है 29 इसमें पुछा गया है प्रजा हित्याशी नामक पत्तर आगरा से किसने निकाला था तो ये निकाला गया था राजा लक्षमन सिहं के दौरा, डी सही भी खल्प होगा ये प्रसाद भी बन सकता है कि जो प्रजा हित्याशी नामक पत्तर है कहां से निकलता था तो ये निकलता था आगरा से अगला कोशन है 30 इसमें पुछा गया है हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली नियारी नियारी है ये कथन किस लेखक का है अकसर प्रिक्षा में पूछा जाता ही ये प्रशन तो ये कथन होगा राजा लक्षमन सिहं का अगला कोशन है 31 इसमें पूछा गया है पंजाब में उर्दू का बिरोद करने वाले और हिंदी के समर्थक बिद्वान कौन थी तो ये थे नवीन चंदराय जो नवीन चंदराय थे ये पंजाब में उर्दू का बिरोद करते थे और हिंदी का समर्थन करते थे अगला कोशन है 32 इसमें पूछा गया है फ्रेडरिक पिनकार भारत में किस भाषा के समर्थक थे तो जो फ्रेडिरिक पिनकार थे ये भारत में हिंदी भाषा के ही समर्थक थे अगला कोशने 33 इसमें पुछा गया है भारत में अंगरजी शिक्षा का प्रचार प्रसार सरप्रतम किस प्रांत में हुआ तो ये हुआ था बंगाल में सही बिकल्प सी होगा अगला कोशने 34 अच्छा प्रचने अक्सर प्रिक्षा में इसे पूछा जाता है प्रातना समाज की स्थापना इन में से किस ने की तो जो प्रातना समाज की स्थापना की थी ये केशव चंदर सेन के दुआरा की गई थी सही बिकल्प यहां पर सी रहेगा अगला कोशने 35 में पूछा गया है ब्रह्म समाज के संस्थापक इन में से कौन थे तो ये प्रशन भी most important है अक्सर प्रिक्षा में पूछा जाता है तो जो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे तो ये थे राजा रामोहन राय अगला कोशने प्राथना समाज की स्थापना कब ही थी, ये फ्रशन अभी important है, तो जो प्राथना समाज की स्थापना की गई थी, ये 1867 में की गई थी, और किस ने की थी, केशिव चंदर सेन के दुआरा याद रखिएगा, अगला कोशन है आरे समाज के सिंस्थापक कौन थे, तो आरे को दियान प्रभाग देखी गा अगला尖ी है सूचि ऐक को सूची दो के साथ सुमीलित करना है तो चलिए करते हैं जो विवेकनन सबन्दीत रहेंगे तो रामक्रिश्ल मिशिंड के साथ सबन्दीत दियनन सर्श्वती यह आरे समाज के साथ सबन्दीत रहें और जो केशिव चंदर सेन है ये रहेंगे प्रात्ना समाज से स्वंधित और जो राजा रामोन रहे हैं तो ये राजा रामोन रहेंगे ब्रह्म समाज से स्वंधित तो सही बिकल्प यहाँ पर बिकल्प A होगा रसाथ कोड A होगा A का B, 2 का C, 3 का D और 4 का A अगला कोशन है यहां पर 49 इसमें पुछा गया है भारत में Theosophical Society के कारे को आगे भढनने का श्रेक किसको जाता है तो ये जाता है स्रीमती Annie Besant को भारत में श्रीमती Annie Besant ने Theosophical Society को आगे भढ़ाया था अगला कोशन है 40 इसमें पुछा गया है बनारस सेंटर हिंदू कॉलेज की स्थापना करश्रे किसको है तो यह है श्रीमती एनी वेसेंट को ही अगला कोशन है 41 इसमें पुछा गया है आधुनिक काल का जनक किस लेखक को कहा जाता है तो जो आधुनिक काल का जनक माना जाता है तो ये माना जाता है भारतेंदू बावु हरिश्चेंदर को important question है अक्सर प्रिक्षा में ये बन सकता है आधुनिकाल का जनक भारतेंदू बावु हरिश्चेंदर को माना जाता है अगला question 42 इसमें पुछा गिया है सत्यार्थ परकाश के रचईता कौन है तो जो सत्यार्थ प्रकाश के रचलिता रहेंगे तो ये रहेंगे बिकल्प ए देयानंद सर्ष्वती अगला क्षिन revision 43 इसमें पूछा गिया है आरे समाद की स्थापना कहां हुई थी तो जो आरे समाद की स्थापना की गई थी ये की गई थी बंबै में उस समय बंबई कहा जाता था आजके लिसे मुंबई कहा जाता है अगला कोशन है 44 इसमें पूछा गया है हिंदी परचार में इनमें से किस संस्था का योगदान सरवादिक रहा है तो यह रहा है आरे समाज का नोट करिएगा इस परचार को जो इन्दी के परचार में आरे समाज का सबसे जादा योगदान रहा है अगला कोशन है 45 इसमें पूछा गया है भारतिन्दू यूक की समय सिमा इनमें से क्या है तो जो भारतिन्दू यूकी समेश में मानी जाती है तो यह होगी 1857 से लेकर 1900 सही बीकल्प भी रहेगा अगला कोशन है 46 इसमें पूछा गया है महाबीर परसाद्वी वेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कष संभाला था most most important प्रशन है दोस्तों यह प्रशन अक्सर हिंदी साहिती के प्रतिक प्रिशा में पूछा जाता है तो जो महाबीर परसाद्वी वेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन संभाला था तो यह 1903 में संभाला था तो सही बीकल्प यहाँ पर C रहेगा 46 का C अगला कोशन है 47 भारतिंदू जी का जीवन काल कुछ कितने वर्शों का रहा है तो यह रहा था सिर्फ 35 वर्श का तो जो भारतिंदू हरिशंदर थे इन्होंने अल्प आयू 35 वर्श ही जी तो इतने 35 वर्शों में इन्होंने ना जाने हिंदी के परचार परसान में क्या-क्या योगदान किया था बहुती जादा महतपुन शक्सियत रहे हैं ये हमारे भारत में इन्होंने समास दार्रक के तौर पर भी एक महतपुन योगदान दिया है भारतिंदू हरिश्चंदर जी के दौरा इनका कई वारत अगर जनम पूछा जाए कि जो भारतिंदू हरिश्चंदर का जनम कब हुआ था तो ये हुआ था अठारा सो पिचास में अटला कोशिन है अटालिस इसमें पूछा गया है इनमें से पंडितावपन किस लेखक की भाषा में शुकल जी ने माना है प्रवित करने का श्रे किस लेखक को दिया जाता है तो जो हिंदी साहित्य को नवीन विशेयों की और प्रवित करने का श्रे दिया जाता है तो ये भारतिंदू हरिश्चंदर को ही दिया जाता है तो यहाँ पर सही विकल्प भी रहेगा अगला कोशन है पचास इसमें पूछा गया है चूरन साफ सब लोग खाता सारा देश हजम कर जाता यह पंक्ति किस कभी की है तो यह पंक्ति है C भारतेंदू हरिश्चंदर की तो पचास का सही बिकल्ब C होगा यह प्रशन भी इंपॉर्टेंट है बद्रीन नायन चौधरी प्रेमगन तो कई बार इनका जो जनम भी पूछा जाता है कि जो प्रेमगन का जनम कब है तो यह होगा अठारा सो पच्पन में बाकी जो सरदार पून सी है मैथली शर्न गूप्त है अयोद्या सी उपादिया है यह तीनों ही द्वी वेदे यूके कवी है सिवाए बद्रीन नायन चौधरी प्रेमगन की अगला कोशने बावन इसमें पूछा गया है इनमें से कौन भारतिन्दू मंदल का लेकक नहीं है तो यह होगे बिकलपड़ी गुलाब राए बाकी बालक्रिशन भट, पंडित प्रताप नरायन मिश्र, ठाकुट जगमोहन सी हैं यह तीनों ही भारतिन्दू मंदल के लेकक है अगला कोशने त्रेपन इसमें पूछा गया है भारतिन्दू जी ने किस नाटक में अभिने किया था तो यह किया गया था जानकी मंगल नाटक में सही बिकल्प यहाँ पर भी होगा अगला कोशने चववन इसमें पूछा गया है इनमें से किस लेखक ने नाटकों में अभिने करने के लिए अपने पिता से मुझ मुढवाने की आगया मांगी थी तो यह जो परताप नरायन मिश्र है नुतन ब्रमचारी नामक उपनियास के लेखक कौन है बहुत अच्छा प्रशन है दोस्तों तो यह होंगे बालकृष्ण भट तो कई बार यह प्रशन इस परकार से भी पूछा जा सकता है कि जो नुतन ब्रमचारी है कि किस विदा की रचना है तो यह उपनियास विदा की रचना है और इसके लेखक हैं बालकृष्ण भट सही भी कर्प सी रहेगा यहाँ पर अगला कोशनित चपन इसमें पूछा गया है अचारे रामचंदर शुकर ने हिंदी का पहला उपनियास इन में से किसे माना है तो यह माना है प्रिक्षा गुरु को सही भी कर्प सी होगा